दोस्तों टीवी शो उतरन एक ऐसा टीवी शो था जिसमें इच्छा अपनी मालकिन की बेटी की उतरन से अपनी जीवन की जरूरतों को पूरा करती है और अपनी मालकिन की उतरन से अपना जीवन निर्वाह करती है लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि इस शो में इच्छा का किरदार निभाने वाली टीना दटा आज कहां है, क्या करती है और कैसी दिखती है अगर आप भी इस अभी बातें जानना चाहते हैं तो आप हमारी विडियो के एंट तक बने रहें साथ ही टीवी शो उटरन के लिए आप हमारी विडियो को लाइक करना ना भूलें दोस्तों टीना दत्ता का जन्म 27 नवंबर 1986 को कोलकाता में हुआ था इन्होंने 5 साल की उम्र में बाल कलाकार के रूप में टीवी शो सिस्टर निवेदिता में काम किया था जो की साल 1992 में प्रसारित किया गया था हिंदी सीरियल्स के अलावा ये बंगाली सीरियल्स में भी काम कर चुकी है और इनको कई फिल्मों में भी अभिने करते हुए देखा गया है इनको 2003 में आई फिल्म चोखेर बाली में एश्वर्या राय के साथ देखा गया था लेकिन इनको एक खास पहचान मिली टीवी शो उत्रन से जिसमें ये गरीब इच्छा का किरदार निभाती हुई नजर आई थी और इनका ये किरदार दर्शकों को काफी ज्यादा पसंद भी आया था और इसी शो के जरिये इनको एक खास पहचान मिली इस शो के अलावा टीना दत्ता और भी कई टीवी शो में नजर आ चुकी है जिसमें उनके अभिने को काफी ज्यादा पसंद किया गया लेकिन कुछ समय टीवी इंडस्ट्री से दूर रहने के बाद टीना दत्ता को टीवी शो डायन में देखा गया जो इन दिनों सभी का फेवरिट टीवी शो बना हुआ है इस शो में टीना दत्ता के अभिने को काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है और आज भी टीना दत्ता चोटे परदे की सबसे मशूर और खुबसूरत अभी नेत्री बनी हुई है तो दोस्तों आप सभी को उतरन टीवी शो में इच्छा का किरदार कैसा लगा था आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं साथ ही टीवी से जुड़ी और भी खबरों के बारे में जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें